नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने यूट्यूब चैनल में और मैं VIKRAM RAWAT आज लेकर आया हूं आपके लिए जो भारतीय राज्य व्यवस्था है उसके कुछ इम्पोर्टेंट सिलेक्टेड क्वेश्चन है वो। तो दोस्तों, यदि आप SSC, NTPC, railway या दिल्ली पुलिस या आने वाली जो भी एग्ज़ाम है कंपटीशन की, उनकी अगर तैयारी कर रहे हैं तो दोस्तों ये क्वेश्चन है जो भारतीय राज्य व्यवस्था के बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है कि संविधान संशोधन अधिनियम ने राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया। तो दोस्तों इसका जो आंसर है बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम जो उन्नीस सौ छिहत्तर में पारित हुआ। दोस्तों जो बयालीसवें संविधान संशोधन अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर है में नीति निर्देशक तत्वों को मौलिक अधिकारों की अपेक्षा अधिक प्रभावशाली बनाया। नेक्स्ट, भारत के कौन से राष्ट्रपति द्वितीय पसंद के मतों की गणना के फलस्वरूप अपना निश्चित कोटा प्राप्त कर निर्वाचित हुए? तो दोस्तों ये हैं वीवी गिरी, जो भारत के पूर्व राष्ट्रपति रह चुके हैं। वीवी गिरी द्वितीय पसंद के मतों की गणना के फलस्वरूप अपना निश्चित कोटा प्राप्त कर निर्वाचित हुए थे। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के किस अनुच्छेद के अंतर्गत वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था है? तो इसका आंसर है अनुच्छेद 360। दोस्तों अनुच्छेद 360 के तहत तहत संविधान में वित्तीय आपातकाल की व्यवस्था की गई है। इसके बाद भारतीय संविधान कौन सी नागरिकता प्रदान करता है? तो यह है एकल नागरिकता। दोस्तों भारतीय संविधान एकल नागरिकता प्रदान करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस स्थान पर किया? तो दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, प्रथम पंचायती राज व्यवस्था का उद्घाटन भारत के पूर्व प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने 2 अक्टूबर उन्नीस सौ उनसठ को किस स्थान पर किया था? दोस्तों ये है नागौर, जो कि राजस्थान में स्थित है। इसके बाद लोकसभा का कोरम कुल सदस्य संख्या का कितना होता है? तो ये है एक बटे दस। नेक्स्ट, पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षक किसके द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर है राष्ट्रीय विकास परिषद। दोस्तों राष्ट्रीय विकास परिषद के द्वारा पंचवर्षीय योजना का अनुमोदन तथा पुनर्निरीक्षण किया जाता है। नेक्स्ट, राज्य स्तर पर मंत्रियों की नियुक्ति कौन करता है? तो यह है राज्यपाल। जो राज्य का मुख्य होता है राज्यपाल, वही राज्य स्तर पर जो मंत्री परिषद होता है उसकी गठन करता है।
नेक्स्ट, नए राज्य के गठन अथवा सीमा परिवर्तन का अधिकार किसे होता है? तो यह है संसद। दोस्तों संसद जो होता है हमारे, उसको नए राज्य का गठन करने अथवा उसकी सीमा को परिवर्तित करने का अधिकार प्राप्त होता है। भारत में लोकसभा किसके द्वारा भंग की जाती है? तो यह है प्रधानमंत्री के परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा। जो भारत के प्रधानमंत्री होते हैं उनके परामर्श से राष्ट्रपति द्वारा भारत की लोकसभा भंग की जाती है। नेक्स्ट, भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका शक्ति किसमें निहित है? तो यह राष्ट्रपति में। जो संघ की भारतीय संविधान में संघ की कार्यपालिका की शक्ति जो होती है वो राष्ट्रपति में निहित होती है। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट, राज्यसभा का सर्वप्रथम गठन कब हुआ? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट और इसका आंसर है तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन। तीन अप्रैल उन्नीस सौ बावन को राज्यसभा का गठन हुआ था। इसके बाद संसद का कोई सदस्य अपने अध्यक्ष की पूर्व अनुमति के बिना कितने दिनों तक सदन में अनुपस्थित रहे तो उसका स्थान रिक्त घोषित कर दिया जाता है? तो यह है साठ दिन। दोस्तों अगर कोई भी संसद का सदस्य जो लोकसभा में निर्वाचित है, अगर वह पूर्व जो अध्यक्ष होते हैं, अध्यक्ष की पूर्व अनुमति के बिना साठ दिनों तक संसद में अनुपस्थित रहता है तो उसका स्थान रिक्त घोषित कर दिया जाता है। लोकसभा अध्यक्ष को कौन चुनता है? तो यह है लोकसभा के सदस्य। जो लोकसभा के सदस्य होते हैं वही लोकसभा अध्यक्ष का चुनाव करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्या संघ शासित क्षेत्र भी राज्यसभा में अपना प्रतिनिधि भेजते हैं? तो ये है हाँ भेजते हैं। जो संघ शासित या केंद्र शासित जो राज्य होते हैं वह भी राज्यसभा में अपने प्रतिनिधि भेजते हैं। इसके बाद केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान कौन होता है? तो यह है राष्ट्रपति। दोस्तों जो भारत के राष्ट्रपति होते हैं वे केंद्र सरकार का संवैधानिक प्रधान होते हैं। राष्ट्रपति पद के चुनाव संबंधित विवाद को किसे निर्देशित किया जाता है? तो यह है सर्वोच्च न्यायालय। जो राष्ट्रपति पद के चुनाव के संबंधित जो विवाद होते हैं उनको जो भारत का सर्वोच्च न्यायालय है उसे निर्देशित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देसी नरेशों को प्रिवी पर्सों और विशेषाधिकारों को किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा समापन किया गया? तो यह छब्बीसवें संशोधन अधिनियम द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान सभा का गठन किसकी सिफारिश से किया गया है? तो दोस्तों यह है कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर। कैबिनेट मिशन योजना की सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान का कौन सा अनुच्छेद सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है? तो यह है अनुच्छेद पंद्रह। दोस्तों अनुच्छेद पंद्रह जो है सामाजिक समानता का अधिकार प्रदान करता है। इसके बाद संवैधानिक अधिकारों, संवैधानिक संशोधन के लिए विधेयक को संसद के किस सदन में पेश किया जाता है? तो जो संशोधन किया जाता है किसी भी विधेयक में तो उसको किसी भी सदन में पेश कर दिया जाता है, चाहे वह लोकसभा हो या राज्यसभा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रपति पद जो कार्यकारी राष्ट्रपति के अलावा इसके सबसे कम अवधि के लिए पदारूढ़ रहने वाले व्यक्ति कौन है? तो यह है डॉक्टर जाकिर हुसैन। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यों का भाषाई आधार पर गठन किस वर्ष किया गया? तो यह है उन्नीस सौ छप्पन। और दोस्तों जो भाषाई आधार पर सबसे पहला जो राज्य स्थापित किया गया था वह है आंध्र प्रदेश। तो दोनों ही बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है? तो संविधान की जो आत्मा है अनुच्छेद बत्तीस, अनुच्छेद बत्तीस को संविधान की आत्मा के नाम से जाना जाता है। तो दोस्तों एक और बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी, बिहार विधानसभा में सदस्यों की संख्या, जो विधानसभा चुनाव होते हैं बिहार में जो अभी आने वाले हैं, तो करंट के लिए भी बहुत जरूर जरूरी है दोस्तों, तो यह है दो सौ तैंतालीस। नेक्स्ट, लोकसभा के चुनाव क्षेत्रों का परिसीमन किस वर्ष की जनगणना के बाद किया जाएगा? तो यह 2026। इसके बाद गोवा को किस वर्ष राज्य का दर्जा दिया गया? तो उन्नीस सौ सत्तासी। दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, उन्नीस सौ सत्तासी में गोवा को राज्य का दर्जा प्रदान किया गया। नेक्स्ट, नगर निगम के सर्वोच्च अधिकारी को क्या कहते हैं? दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी, जो नगर निगम होते हैं उसके सर्वोच्च जो अधिकारी होते हैं उसे महापौर कहा जाता है। नेक्स्ट, प्रथम लोकसभा चुनाव में कितने राजनीतिक दलों को राष्ट्रीय दल के रूप में मान्यता दी गई? तो ये है चौदह। दोस्तों चौदह जो दल हैं लोकसभा चुनाव के प्रथम जो चुनाव हुए थे उसमें चौदह दलों को राष्ट्रीय दल की मान्यता दी गई थी। प्रधानमंत्री का सचिवालय किसके अधीन होता है? तो दोस्तों ये है गृह मंत्रालय के अधीन। जो प्रधानमंत्री का सचिवालय होता है वह गृह मंत्रालय के अधीन होता है। इसके बाद संविधान सभा द्वारा पारित संविधान में कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचित सूचियां हैं? तो यह है तीन सौ पचानवे अनुसूचित और आठ अनुसूचियां। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी और अपनी बेसिक जानकारी है संविधान के लिए। तो भारतीय संविधान कितने भागों में विभाजित है? तो यह है बाईस भागों में। दोस्तों जो भारतीय संविधान है वह बाईस भागों में विभाजित है और बहुत ही इंपॉर्टेंट जानकारी भी है ये। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान में संशोधन संबंधित पहल का अधिकार किसे होता है? तो भारतीय संविधान के अंतर्गत संविधान संशोधन की संबंधी पहल का अधिकार भारतीय संसद को होता है। कौन सा अधिकार अब आपातकाल में भी समाप्त या सीमित नहीं किया जा सकता है? तो यह है व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन सुरक्षा का अधिकार। जो व्यक्तिगत स्वतंत्रता और जीवन सुरक्षा का अधिकार है यह आपातकाल में भी समाप्त नहीं किया जा सकता है।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद 24 के अंतर्गत कितने वर्ष या कम आयु वाले किसी बालक को कारखानों या किसी अन्य जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जा सकता? तो यह है चौदह वर्ष। दोस्तों चौदह वर्ष से कम आयु वाले किसी भी बालक को कारखानों या किसी अन्य जोखिम भरे काम में नियुक्त नहीं किया जा सकता है। तो ये संविधान के अनुच्छेद चौबीस के अंतर्गत आता है। इसके बाद दोस्तों लास्ट क्वेश्चन, संविधान के अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में किस प्रक्रिया का उल्लेख किया है? तो यह है संविधान संशोधन की प्रक्रिया। जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है वह अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ की प्रक्रिया का उल्लेख करता है। तो दोस्तों आपको वीडियो पसंद आए तो लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching. मिलते हैं नए अपडेट्स के।